नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Hour पे। और आज हमने सोचा क्यों ना आपको एक किस्सा सुनाया जाए। दादा पर जब बंदूक तान दी गई थी, मतलब एक तरह से पिस्टल, तो वो पिस्टल तान दी गई थी, उसका किस्सा आपको सुनाऊंगा आज। और आज हमने कोशिश की कि दादा से रिलेटेड बहुत सारी बातें निकल कर आ रही है। IPL का मौसम आ ही गया था, थोड़ा सा आगे बढ़ गया है, और इसलिए अपूर्व और मैंने सोचा क्यों ना आपको थोड़ा सा यादों के गलियारों में ले जाया जाए, थोड़ी सी पुरानी बातें सुनाई जाएं, क्योंकि ठीक है आजकल के किस्से तो निश्चित तौर पर हम हर दिन के हिसाब से आपको देते रहते हैं। आज मैं आपको हाँ खबरें देते रहते हैं, आज हम आपको किस्से सुनाते हैं।
खबरें देते रहते हैं, आज हम किस्से देंगे। आप
और मैं आपको ले जाना चाहता हूँ आज से तकरीबन 24 साल पहले, यानी मैं रहा हूँगा तकरीबन कितने, 4 साल का, अपूर्व रहे होंगे 12-13 साल के। <laughs> अपूर्व कितने साल के थे आप?
बोल लीजिए, बोल लीजिए। मैं अगर आज से 24 साल पहले 1996 में मैं 6 साल का था, सिंपल सी बात है।
1996 किस्सा।
और आप, आप ज्यादा बता रहे हैं, मतलब आप तो ठीक है बोल दीजिए आपका।
अच्छा ठीक है, ठीक है,
अब माइक इनके हाथ में है तो ठीक है, किस्सा इन्हीं को सुनाने दीजिए, हमको 12 क्या आप 24 बना दीजिए, कोई बात नहीं।
ठीक है। चलिए, अपूर्व की ये भी वो आदत है लड़कियों की थोड़ी सी कि थोड़ा सा उम्र छुपा, उम्र को छुपाने की।
उम्र को छुपाने वाली ना, हाँ ठीक है, ठीक है, बोल लीजिए, माइक, माइक आप, आपके हाथ।
ठीक है, तो ये किस्सा है दरअसल 1996 का। अपूर्व, इंग्लैंड का वो दौरा था और दौर उस वक्त का था जब भारतीय ये दोनों क्रिकेटर्स, खासतौर पर राहुल द्रविड़ और सौरव गांगुली के ऊपर दुनिया की निगाहें थी, क्योंकि दोनों टन्स ऑफ रन्स बनाकर आ रखे थे डोमेस्टिक cricket में, और इंग्लैंड का दौरा था।
हम्म, डोमेस्टिक,
लॉर्ड्स में आ, कहीं ना कहीं वो टेस्ट मैच था जहां पर इन लोगों ने डेब्यू करना था अपना। लेकिन उससे पहले भारत ने ब्रिस्बेन में एक टेस्ट मैच खेला था। ब्रिस्बेन में हार हो चुकी थी और इस हार के बाद आ, कहीं ना कहीं नवजोत सिंह सिद्धू और सौरव गांगुली ये ट्यूब में जा रहे थे।
हम्म,
ब्रिस्बेन ट्यूब कहते हैं वहां की मेट्रोस को, जैसे हम यहाँ पे मेट्रो कहते हैं वहां ट्यूब कहते हैं।
मेट्रो को, हाँ
वहां पर सौरव गांगुली और नवजोत सिंह सिद्धू उस समय पे यार हुआ करते थे। सोच सकते हैं आप, मतलब सौरव गांगुली और नवजोत सिंह सिद्धू की यारी मतलब किस तरह से चलती होगी। एक prince of kolkata, एक उस समय पे कुछ नहीं बोलता था।
हाँ,
मतलब आज का नवजोत सिंह सिद्धू हर बात पे हंसते हैं, ठोको ताली कहते हैं, बातें बहुत, हम्म,
शेरो शायरी आपको सुनने को मिलेंगी, हर बात में वो आप तुकबंदी आपको देखने को मिलेगी।
मतलब आपके दिमाग में क्या आता है जब मैं कहता हूं नवजोत सिंह सिद्धू उस वक्त का और सौरव गांगुली उस वक्त के prince of kolkata?
हाँ, Prince of Kolkata, वाकई
मैं आपको बताऊं, 1992 में सौरव गांगुली को टीम से इसलिए बाहर कर दिया गया था क्योंकि उन्होंने वो जो खिलाड़ियों को पानी की बॉटल ड्रिंक्स वक्त पे देने जाना होता है, वो उन्होंने मना कर दिया था कि ये मैं नहीं करूंगा।
हाँ।
तो मतलब आप, आप, मैं कहानी आगे सुनाऊं इससे पहले आपके दिमाग में क्या आता है जब मैं ये कहता हूं कि नवजोत सिंह सिद्धू उस वक्त का और prince of kolkata उस वक्त के?
अब देखिए नवजोत सिंह सिद्धू, ठीक है, अब हम आज, आज के नवजोत सिंह सिद्धू को जानते हैं कि वो ठोको ताली और शेरो शायरी वाले, एकदम खुश मिजाज इंसान, एकदम दिल खोल इंसान, ओ गुरु वाले, हाँ चमत्कार नमस्कार वाले।
हाँ हाँ, ओ गुरु चमत्कार है तो नमस्कार है।
आ, लेकिन हमको भी पता है कि नवजोत सिंह सिद्धू उस समय जब वो टीम India से ओपनिंग करते थे, अच्छी बैटिंग करते थे, उस समय इतना नहीं वो आ, उनके किस्से भी बताएँ।
हाँ। और उस समय में एक नाम था उनका, उनको उनको सिक्सर सिद्धू कहते थे।
हाँ। हाँ।
1987 में वो वर्ल्ड रिकॉर्ड आज तक नहीं टूटा है कि एक विश्व कप में उन्होंने सबसे ज्यादा छक्के लगाए हैं।
हाँ।
हाँ, माफ माफ कीजिएगा, सबसे ज्यादा उन्होंने कंटिन्यूस अर्धशतक लगाए हैं, अर्धशतक लगाए हैं।
बिल्कुल। कंटिन्यू, हाँ, अर्धशतक लगा।
तो ये चीज मतलब उस वक्त पे ये दोनों खिलाड़ी, एक उस समय बिल्कुल रॉयल्टी वाला राजकुमार सा बंदा जिसका नाम था सौरव गांगुली, जिसे लोग दादा कहते थे उस वक्त पे।
Sourav Ganguly.
हालांकि उनका जो दादा नाम था वो बहुत ज्यादा प्रचलित नहीं था उस वक्त पे, उन्हें prince of kolkata कहा जाता था क्योंकि एक बहुत रिच बैकग्राउंड से आते हैं।
हाँ।
उनके पिताजी जिस हिसाब से कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में उनका नाम था, वो बहुत रिच बैकग्राउंड था। और सौरव गांगुली और ये दोनों नवजोत सिंह सिद्धू ट्यूब में थे और वहां पर दो लड़के और दो लड़कियां जो इंग्लैंड के थे, आ, वैसे ही बदमाश किस्म के, वो वहां पर रहते हैं मौजूद और वो बियर की कैन, जो बियर होती है वो उसे पी रहे होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो खाली बियर का कैन जो है वो सौरव गांगुली की तरफ फेंकते हैं। सौरव गांगुली उसे उठाकर एक तरफ रख देते हैं और कुछ बोलते हैं। जो सौरव गांगुली बोलते हैं उसी पे वो जो इंग्लैंड का बंदा होता है वो रिएक्ट करता है और सौरव गांगुली को सीधे मारने के लिए आता है। इतने में सौरव गांगुली उसे रोकने की कोशिश करते हैं, नवजोत सिंह सिद्धू बीच में आते हैं और घुसा भी मार देते हैं।
उसको।
मतलब मुक्के वुक्के सब चलने लग जाते हैं, बातें होने लग जाती हैं।
हम्म।
बातें मतलब ऐसी बातें जिन्हें हम कैमरे पे भी नहीं कह सकते।
अब सिद्धू पाजी तो भाई सिख हैं, वो कैसे मतलब वो तो तुरंत
नहीं, मतलब इसको आप सिख सिख होने से ना जोड़िए, इसको आप इस तरह से जोड़िए कि कि मतलब एक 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 भारतीय पे बिना किसी बात के, हाँ, सवा लाख सवा लाख से एक भिड़ा हूं।
नहीं, मतलब एक एक आ, कहते हैं ना कि एक एक सरदार सवा लाख, हाँ तो मत, हाँ वही वही वाली बात है कि वो उनके खून में होता है वो चीज, अकेले भिड़ना।
तो ये ये इस चीज से था कि मतलब आप एक भारतीय को लेकर बोल रहे हैं, कुछ बिना बात के बोल रहे हैं।
हाँ।
उसके बाद क्या होता है कि जब दोनों में घुसा मुक्का हो जाता है तो फिर अब जो है वो जो इंग्लैंड का बंदा था वो निकाल लेता है पिस्टल जेब में से और वो तान देता है दादा के माथे पे।
हाँ।
दादा की हवा खराब हो जाती है, मतलब किसी की भी हो जाएगी।
किसी की भी हो जाएगी भाई।
इतने यंग एज पे आप वहाँ पहुँचे हैं, बहुत यंग एज है आपकी, आप अर्ली ट्वेंटीज़ में हो, आपको अभी भारत के लिए मैच खेलना है। आप लोग क्योंकि इस तरह से दो खिलाड़ी अलग चले जाना उस समय पे बहुत अजीब माना जाता था इन चीज़ों को। आज तो हम देखते हैं टीम India का जो कल्चर है उस लिहाज से आप देखते हैं कि भैया दो खिलाड़ी ट्यूब से आ रहे हैं, दो खिलाड़ी बस से आ रहे हैं, दो खिलाड़ी कार से आ रहे हैं, अब तो ये नॉर्मल होता है। उस समय पे ये थोड़ा सा अजीब माना जाता था कि आप अलग निकल जाते हैं, पूरी टीम साथ में चलती थी।
पूरी टीम साथ में चलती थी। हम्म।
तो निश्चित तौर पर उस वक्त पे जब वो बंदूक दिखाई गई होगी तो सौरव गांगुली की क्या हाल हुई होगी ये आप सोच सकते हैं।
हम्म।
तो फिर वो जो उसके साथ एक लड़की थी इंग्लैंड वाले के बंदे के साथ, उसने कहीं ना कहीं उसे खींचा क्योंकि अगला स्टेशन आने वाला था। तो मतलब आप सोचिए इस बात को कि अगर स्टेशन नहीं आ रहा होता और अभी रात, रास्ता और बाकी होता, क्योंकि स्टेशन आने का मतलब ये है कि एक गार्ड भी खड़ा होगा।
हाँ।
भारत की तरह वहाँ पे मेट्रोज नहीं है। आमतौर पे आप भारत के बड़े बड़े मेट्रो स्टेशन में देखेंगे दिल्ली में कि गार्ड्स जो है रहते हैं, लेकिन उस लिहाज से वहाँ पे हर स्टेशन पे गार्ड हुआ करता था। तो निश्चित तौर पर कि स्टेशन आएगा तो गार्ड भी आएगा, गार्ड आएगा तो फिर आपको दिक्कत हो जानी है। तो उस लड़की ने कहीं ना कहीं उन्हें पीछे खींचा और जैसे ही उन्हें पीछे खींचा तब जाकर उन्होंने बंदूक नीचे रखी। तो मतलब ये एक ऐसा किस्सा था जो शायद बहुत लोगों को नहीं पता है कि सौरव गांगुली पर 1996 में पिस्टल तान दी गई थी, वो भी इंग्लैंड में।
नहीं पता होगा। हाँ।
और अगर वो स्टेशन ना आता तो कौन जाने आज सौरव गांगुली होते ना होते।
वाकई मतलब ये बहुत दिलचस्प किस्सा आपने सुनाया है और बया बड़ा मतलब मुझे सुन के तो एक वक्त पे ऐसा लगा मतलब सिहरन से दौड़ जाती है कि भाई गांगुली अब आगे क्या होगा।
हाँ, कि अब आगे क्या होगा।
लेकिन हालांकि हमें पता है कि गांगुली यहाँ पे हैं, ऐसे तो हमें पता है कि क्या हुआ होगा, हमने आइडिया लगा दिया था, लेकिन फिर भी वो हाँ पता है, हाँ, लेकिन फिर भी मतलब बड़ी बात थी।
हम्म, हाँ हाँ हाँ। ये ये किस्सा उसी पिक्चर की तरह है जिसका क्लाइमैक्स आपको पता है। <laughs>
और ये ऐसा किस्सा है जो मैंने तो अभी तक नहीं सुना था।
हाँ।
क्रिकेट के कई सारे किस्से पढ़ता भी हूँ, देखता भी हूँ, लेकिन हाँ आपने बहुत अच्छा किस्सा सुना है और मुझे उम्मीद है कि मतलब ये जितने हमारे दर्शक हैं शायद उनको भी नहीं पता होगा।
हम्म।
बहुत जो उनमें से दर्शक हैं, जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो बहुत ज़्यादा ऐसे किस्से कहानियाँ पढ़ते होंगे, उन्हीं उन्हीं में से किसी को पता होगा। नॉर्मल तौर पर आप आपको नहीं पता होगा।
मतलब मतलब हम हम दोनों को बहुत पसंद है एनेक्डोट्स, मतलब हम दोनों एक दूसरे से शेयर भी करते रहते हैं कि यार ऐसा एक चीज़ सामने निकल कर आई थी। प्लेयर्स से बात होती है तो ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारी बातें पता चलती है, एडमिनिस्ट्रेटर्स से बात होती है तो पता चलता है, कई सारी चीज़ों का पता चलता है।
हाँ
तो उस तरह से ये किस्सा सामने निकल कर आया है कि सौरव गांगुली इस तरह से फंस गए थे बुरी तरह, नवजोत सिंह सिद्धू फंस गए थे बुरी तरह बहुत। उसके बाद आप जानते हैं सौरव गांगुली ने लॉर्ड्स में शतक ठोका था, मतलब उस मानसिक दबाव के बाद भी, मतलब आप मानिए कि एक दो दिन तक तो हालत ख़राब रहती होगी ना आदमी की कि यार कल क्या हो जाता मेरे साथ।
बिल्कुल। अब वो बैक ऑफ the mind घूमता रहता है भाई, बैक ऑफ हाँ
हम्म, लेकिन मोटिवेशन उस समय इतना बड़ा था कि भारत के लिए खेल रहा हूँ, वापसी कर रहा हूँ टीम में, वरना उन्नीस सौ बयानबे से टीम का हिस्सा होता। और उनके साथ जो सचिन स्कूल क्रिकेट खेला करते थे वो तब तक बहुत बड़ा नाम बना चुके थे, एक तरह से कप्तान बनने वाले थे अजहरुद्दीन के बाद।
हाँ।
और 1996 तक सचिन का बहुत नाम हो चुका था। 1992 में वो जो उन्होंने सिडनी में शतक लगाया था, उसके बाद चीज़ें पूरी पर्थ में जो उन्होंने शतक लगाया था उससे पूरी चीज़ें बदल गई थी सचिन के लिए, दुनिया जान गई थी एक बड़ा खिलाड़ी आ रहा है। लेकिन सौरव गांगुली जिन्होंने स्कूल क्रिकेट उनके साथ ही खेली थी, रूममेट रहा करते थे दोनों, वो अभी भी पीछे थे। तो उसके बाद से फिर सौरव गांगुली का किस्सा शुरू होता है। फिर तो आप जानते हैं सौरव गांगुली ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
अच्छा मुझे बताइए, सौरव गांगुली की जगह अगर आप होते और आप खेलने जा रहे होते और आपके साथ ऐसा हो जाता कि मतलब आप अकेले हैं एकदम, कोई साथ में नहीं है सिर्फ, और गोली
यार मुझे भी किसी नवजोत सिंह सिद्धू जैसे व्यक्ति की तो जरूरत पड़ती जो घुसे उसे मार लेता, क्योंकि
नहीं घूसे उसे मारने के बाद भी वहां तक स्थिति पहुंच गई थी ना भाई, वो सामने वाला नहीं डरा,
<laughs> पहुंच गई थी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पता नहीं मेरे, मैं, मुझे नहीं लगता मैं कुछ कर पाता उस समय पे, शायद पता नहीं।
कुछ नहीं कर पाते। जाहिर सी बात है भाई कि
जब सामने बंदूक होती है माथे के ऊपर, वैसे तो हम सोचते हैं कि हाथ मार के छीन लेंगे या ऐसे हट जाएंगे, बिल्कुल साउथ इंडियन मूवीज की तरह ऐसे हो जाएंगे तो गोली यहाँ से निकल जाएगी, या गोली कोई पकड़ लेंगे रजनीकांत स्टाइल में।
हाँ कुछ घूसा मार देंगे वो हट जाएगा, उसका लग जाएगा। हाँ ये एक सब कहने की बातें हैं, लेकिन हकीकत में आप जब अपने आप को उस जगह रखेंगे ना तो अब मैं बता रहा हूँ कांप उठेंगे आप, आप सुध बुध आपकी खो जाएगी जब कनपट्टी पर बंदूक होगी।
हाँ, जब हाँ हम्म
तो मैं तो दादा को सलाम करता हूँ, मेरा तो सल्यूट है दादा को कि उन दादा ने अगली इनिंग्स में इतना शानदार शतक जड़ा, उसके लिए सल्यूट है दादा को कि मतलब, और मैं उम्मीद करता हूँ हाँ।
बिल्कुल, बहुत शानदार शतक था वो, मतलब ऑफ साइड का भगवान कहा गया था यार उस पारी के बाद, कहीं ना कहीं वो जो ड्राइव्स उन्होंने खेली,
वहां से फिर हाँ, वो दादा ने मतलब वहां सेंचुरी भी लगाई। उसके बाद दादा ने टीम India को अपने कंधों पर बड़ी मजबूती के साथ दादा ने टीम India को विदेशों में जाकर एकदम चौड़े होकर खेलना जिसको कहते हैं, जीत दिला निकाला है।
मतलब कठिन कठिन दौर से निकाला है। मतलब आप देखिए, अब अब भी जब उन्होंने BCCI की कमान संभाली तो भी बीते दो साल से कोई माई, माई बाप नहीं था, ऐसा लग रहा था कौन आकर संभालेगा।
हाँ।
दूसरी तरफ अगर आप देखें उस समय पे जब उन्होंने कप्तानी संभाली थी तो मैच फिक्सिंग का इतना बड़ा स्कैंडल से India, टीम India गुजर रही थी, किस पे भरोसा किया जाए,
हाँ, बड़े बुरे दौर से, बड़े नाजुक दौर से टीम India का वो cricket गुजर रहा था।
हम्म, किस पे भरोसा किया जाए किस पे नहीं, ये नहीं पता था।
बिल्कुल, वहां से दादा ने जो संभाला है उसके लिए भी दादा को सल्यूट है।
तो
और ये जो किस्सा आपने सुनाया, बहुत शुक्रिया उसके लिए।
बिल्कुल,
वैसे आपका मुझे नहीं पता था ये इस किस्से के, कहाँ से पता चला वैसे आपको ये किस्सा, कि पढ़ा था या किसी क्रिकेटर से ही सुना?
अरे नहीं क्या, नहीं नहीं नहीं, मैंने पढ़ा था ये किस्सा, मैंने पढ़ा था, मैंने पढ़ा था ये किस्सा।
बहुत बढ़िया, तो ऐसे ही किस्से बताते रहा करिए मतलब।
ठीक है, हाँ हम कोशिश करेंगे, अगर आप लोगों को पसंद आया तो निश्चित तौर पर हमें बताइएगा ताकि हम ऐसे और कई किस्से बता सकें, चाहे वो सौरव गांगुली से रिलेटेड हो, सचिन, किसी से भी, किसी से भी रिलेटेड।
हाँ,
बहुत तेरे किस्से हैं यार, बहुत सारे किस्से हैं हमारे पास।
cricket के ऐसे अनसुने बहुत सारे किस्से हैं जो आपको बताते रहेंगे।
आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर बताइएगा। और, और दिलचस्प किस्से हैं, कई सारे किस्से हैं, मतलब बोलना शुरू करेंगे तो बोलते ही चले जाएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में हमें इजाज़त दीजिए और आगे इस तरह के किस्से और लेकर आते रहेंगे आपके लिए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आ, आप निश्चित तौर पर वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, इसी तरह से अपना प्यार देते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।